नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study पर। साथियों, आज इस क्लास में जीके के 50 प्रश्न रहेंगे और ये मॉक टेस्ट है आपका। 50 में से 25 क्वेश्चंस आपको सही करने हैं आज के इस वीडियो में, तो आपको कंप्लीट देखना है। ये क्वेश्चंस जो है साथियों आपके ssc, CGL, CHSL, MTS, ssc GD, CPO, railway, ALP technician, RPF, NTPC group D, इसके अलावा कोई भी शिक्षक भर्ती की आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी टीचर्स एग्जाम की, इसके अलावा कोई भी स्टेट लेवल की police की एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, जैसे UP police, Bihar police, Jharkhand police, इसके अलावा साथियों आपका Rajasthan police, Haryana police, Delhi police, सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होंगे। तो ये जो मॉक टेस्ट है आपको कंप्लीट देखना है और देखिए कि इन 50 में से आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं इस क्लास में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी ध्यान से देखिएगा। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है कि कहाँ पर स्थित है। याद रखना करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी, जिनेवा में। जिनेवा जो कि साथियों स्विट्जरलैंड में स्थित है, जहां पर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न करों में से कौन सा एक कर संघ द्वारा लगाया तथा वसूला जाता है किंतु संघ तथा राज्यों में बांटा जाता है? यानी इनमें से कौन सा एक टैक्स है जो कि साथियों देखिए केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है और वसूला भी जाता है, लेकिन इसको जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों में बांटा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि आय के अतिरिक्त आय पर कर। ठीक है, कृषि आय के अतिरिक्त आय पर जो कर होता है उसको केंद्र सरकार लगाता है, वसूलता भी केंद्र सरकार है, लेकिन ये केंद्र और राज्य दोनों में ही बांटा जाता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किसकी सिफारिश पर होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो साथियों देखिए, केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा ये किसकी सिफारिश पर होता है? तो करेक्ट आएगा वित्त आयोग के सिफारिश पर। याद रखना वित्त मंत्रालय नहीं, वित्त आयोग के सिफारिश पर। ऑप्शन नंबर बी राइट आएगा। देखिए आपको काउंट करते चलना है, या तो हर एक क्वेश्चन का आंसर आप वीडियो में, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और देखिए लास्ट में कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर सही कर पाए हैं। देखिए, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो भारत में जो सिक्का जारी करता है वो कौन जारी करता है ये आपको बताना है। तो करेक्ट आएगा वित्त मंत्रालय, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा यहाँ। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस द्वीप युग्म को 10 डिग्री चैनल अलग करता है? तो वह 10 डिग्री चैनल जो है ये किसको किससे अलग करता है? साथियों बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए 10 डिग्री जो चैनल है ये अंडमान तथा निकोबार को आपस में अलग करता है या बांटता है, तो अंडमान तथा निकोबार को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? यानी इनमें से कौन सा जोड़ा है जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है, एक सही है, बाकी सब गलत है। तो देखिएगा यहाँ पर जो है ना साथियों लोनार झील ये आपका मध्य प्रदेश लिखा हुआ है, गलत है, ये तो महाराष्ट्र में है। देखो यहाँ पर जो है ना केवल ऑप्शन नंबर सी जोड़ा आपका सही है। कोलेरू झील जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में है, बाकी ये तीनों गलत है। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भारत का सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य है? यानी भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी का उत्पादन कहाँ होता है ये आपको बताना है। तो साथियों देखिए करेक्ट आएगा कर्नाटक। याद रखना भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन जो है वो साथियों कर्नाटक में ही होता है। देखिए जो केंद्रीय कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान है ना वो साथियों कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित है। कर्नाटक के कुर्ग जिले में केंद्रीय कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान भी स्थित है, याद रखना। तो सबसे अधिक कॉफ़ी का उत्पादन कर्नाटक में होता है। आगे देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो भाई 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से भारत का वो कौन सा राज्य है जहां पर नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत जो है वो सर्वाधिक है? तो राज्य पूछा है, गोवा आएगा। यहीं पर अगर आपसे शहर पूछता कि कौन सा शहर है 2011 के जनगणना के अनुसार जो कि सबसे ज़्यादा नगरीकृत है, तो फिर आपका करेक्ट आंसर महाराष्ट्र का मुंबई हो जाएगा, याद रखना। राज्य पूछ दिया है तो गोवा आएगा। अगला क्वेश्चन है, गन्ने का बीज उत्पादित किया जाता है किसमें? तो भाई गन्ने का जो बीज है वो साथियों किसमें उत्पादित किया जाता है, कहाँ उत्पादित किया जाता है, ये पूछा जा रहा है। तो देखिए गन्ने का जो बीज है ना वो साथियों कोयम्बतूर यानी तमिलनाडु में जो है ना, कोयम्बतूर तमिलनाडु, देखिए एस बी I Coimbatore Tamil Nadu में जो है ये उत्पादित किया जाता है। तो साथियों ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो एस बी I है इसको आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मत समझना, इस एस बी I का फुल फॉर्म क्या है देख लीजिए। तो ये जो एस बी I है इसका फुल फॉर्म है शुगर कैन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट, याद रखना, जो कि कोयम्बतूर में स्थित है। आगे देखिए भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? तो देखिए भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है ये कब पारित हुआ था? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, 1986 में। अगला है टोगियो रोपवानी कहा जाता है किसको? तो भाई टोगिया रोपवानी किसको कहा जाता है? तो देखिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा उपरोक्त सभी को। जैसे कि वन रोपण प्रणाली को टोगिया रोपवानी कहा जाता है, वृक्षारोपण तथा साथ में जो कृषि होता है ना, यानी वृक्षारोपण और उसके साथ ही कृषि जो होता है उसको भी टोगिया रोपवानी कहा जाता है। इसके साथ साथ प्रारंभ के फसल का भी विकास हो, यानी इन सभी को जो है टोगिया रोपवानी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। भारत में संचार का सर्वाधिक सुलभ माध्यम क्या है? तो देखिए भारत में संचार का सर्वाधिक सुलभ माध्यम है समाचार पत्र, करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिएगा साइबर अपील अधिकरण की स्थापना कौन करता है? तो साथियों देखिए साइबर अपील अधिकरण की जो स्थापना है वो भाई केंद्रीय सरकार करता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, केंद्रीय सरकार। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, तो देखो करेक्ट आएगा बरगद, ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है, कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो कथकली जो है ये किस राज्य का लोक नृत्य या शास्त्रीय नृत्य है? तो करेक्ट आएगा केरल का, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, समाज सेवा के लिए मैग्सेसे पुरस्कार इनके द्वारा प्रारंभ किया गया, यानी समाज सेवा के लिए जो मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है, जिसको एशिया का नोबेल भी कहा जाता है, इसको प्रारंभ किसने किया था? तो देखो इसको प्रारंभ किया था फिलीपींस ने, फिलीपींस की सरकार ने। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। आगे देखिए, केंद्रीय प्राणी उद्यान प्राधिकरण कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय प्राणी उद्यान प्राधिकरण जो है ये साथियों कोलकाता में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, कोलकाता। नेक्स्ट है, रणजी ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो रणजी ट्रॉफी ये साथियों घरेलू क्रिकेट से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा, क्रिकेट से। अगला है, भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए नेशनल यूथ डे यानी राष्ट्रीय युवा दिवस ये स्वामी विवेकानंद जी के जन्मतिथि पर प्रत्येक वर्ष जो है 12 जनवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। तेलुगु, देखिए तेलुगु कृति अमुक्त माल्यद, ठीक है, अमुक्त माल्यद का लेखक कौन था? तो वह अमुक्त माल्यद का लेखक विजयनगर साम्राज्य के शासक कृष्णदेव राय ने किया था। तो करेक्ट आएगा यहाँ आपका कृष्णदेव राय, जिन्होंने अमुक्त माल्यद काव्य की रचना की। अगला क्वेश्चन है, जॉन ई साल्क किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? जॉन ई साल्क ने इनमें से किसके टीके को खोजा था? तो साथियों करेक्ट आएगा पोलियो के टीके को, ऑप्शन नंबर सी राइट है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? तो देखिए मानव शरीर का जो सबसे छोटी हड्डी है, अस्थि है, वो कौन सी है? तो याद रखिए स्टेपीज, जो कि साथियों मध्य कर्ण में होता है, यानी मध्य कान में होता है, ये याद रखना स्टेपीज। अगला क्वेश्चन है, मृग तृष्णा उदाहरण है किसका? तो भाई मृग तृष्णा जो है साथियों ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी पुनः आंतरिक परावर्तन का उदाहरण होता है, राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला, सोडियम धातु का संग्रह निम्न में डुबोकर किया जाता है, यानी सोडियम धातु जो होता है Na, जिसका परमाणु संख्या 11 होता है, इसको किस में डुबोकर रखा जाता है? तो राइट आएगा किरोसिन में, ऑप्शन नंबर एक किरोसिन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से काकोरी कांड से जुड़ा कौन सा क्रांतिकारी था जिसे फांसी नहीं दी गई थी? तो भाई काकोरी कांड से जुड़ा इनमें से कौन सा क्रांतिकारी था जिनको फांसी नहीं दी गई थी, ये आपको बताना है। तो भाई देखिए सचिंद्र नाथ बख्शी को दिया गया था, इसके अलावा मुकुंदी लाल को भी फांसी दिया गया था, ठीक है। और देखिए वल्लभ भाई पटेल जो है ना, सरदार वल्लभ भाई पटेल को फांसी नहीं दिया गया था, लेकिन ये जो है इससे जुड़े ही नहीं थे, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद जुड़े थे इससे, लेकिन इनको फांसी नहीं दी गई थी। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षक प्राप्त था? यानी इनमें से कौन सा धर्म है जिसका संरक्षण राष्ट्रकूट शासकों ने किया था? तो करेक्ट आएगा जैन धर्म का, ऑप्शन नंबर बी। अगला, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो भाई संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 108 में किया गया है और इसकी अध्यक्षता कर, कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर। नेक्स्ट है, इनमें से कौन भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष था? तो भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो देखिए करेक्ट आएगा यहाँ आपका doctor Rajendra Prasad, option number A. भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वह कौन से अनुच्छेद है? तो देखिए समानता का अधिकार जो कि मूल अधिकार की श्रेणी में आता है, ये साथियों पांच अनुच्छेद में है, अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह और अनुच्छेद अठारह में। तो यहाँ आपका करेक्ट आएगा अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक में, ऑप्शन नंबर बी राइट है। मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष अपने पद पर कब तक बना रह सकता है? तो देखिए मानव अधिकार आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो अपने पद पर कब तक बना रह सकता है, ये पूछा जा रहा है। तो वह ध्यान से देखिएगा, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए ए तथा बी जो भी पहले हो, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, या तो सत्तर वर्ष की अवधि तक या पाँच वर्ष तक, इनमें से जो भी पहले हो, याद रखिएगा, ठीक है। तो option number C right answer हो जाएगा। अगला है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो भाई विश्व व्यापार संगठन यानी W T O, world trade organisation, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो देखिए यहाँ करेक्ट आएगा नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, उन्नीस सौ पंचानवे में। याद रखिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है। अगला, अर्थव्यवस्था में श्रम की आपूर्ति किस पर निर्भर करती है? तो साथियों अर्थव्यवस्था में श्रम की जो आपूर्ति है ये जनसंख्या पर निर्भर करती है, याद रखना, ऑप्शन नंबर ए। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता क्या है? तो देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता है निजी स्वामित्व, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, अपस्फीति की स्थिति में क्या होता है? तो भाई अपस्फीति किसको बोलते हैं? तो देखो एक होता है आपका मुद्रास्फीति, अपस्फीति, ठीक है। तो ये जो अपस्फीति है इसकी स्थिति में क्या होता है? तो कीमत स्तर जो है वो स्थिर रहती है, ठीक है। कीमत का जो स्तर है वो बिल्कुल स्थिर रहता है। यही मुद्रास्फीति में आपको पता है कि वस्तु का मूल्य घट जाता है साथियों। आगे देखिएगा, दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन का सिद्धांत किस पुस्तक में वर्णन किया है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, याद रखना, poverty and un British rule in India पुस्तक में। अगला क्वेश्चन है, समुद्र में ज्वार भाटा किसके कारण होता है? तो देखिए करेक्ट आएगा सूर्य और चंद्रमा का संयुक्त प्रभाव के कारण, ऑप्शन नंबर सी। वैसे आपको याद रखना है कि ज्वार भाटा कब आता है? तो जब सूर्य, चंद्रमा तथा पृथ्वी तीनों एक ही रेखा में रहता है तब ज्वार भाटा आता है, ठीक है। भारत में सूती वस्त्रों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत में सूती वस्त्रों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य महाराष्ट्र के बाद गुजरात है, ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले महाराष्ट्र है, दूसरे नंबर पर गुजरात है साथियों। आगे देखते हैं तो अगला क्वेश्चन है, कौन सा नदी बांग्लादेश में पद्मा नाम से जानी जाती है? तो देखिए गंगा नदी जो है ना साथियों, जो भारत की बृहत्तम नदी है, जिसकी कुल लंबाई पच्चीस पच्चीस किलोमीटर यानी दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर है, ये जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर, ऑप्शन नंबर बी।
अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की पहली महिला स्वतंत्र निर्देशक किसे नियुक्त किया गया? तो भाई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की पहली महिला स्वतंत्र निर्देशक किसको नियुक्त किया गया है? तो देखिए यहाँ करेक्ट आएगा इंदिरा नूई को। Option number C Indira Nooyi correct आएगा। देखिए केले की झाई पौधे की एक बीमारी है, यह एक किसके कारण होता है? तो केले की झाई जो है ये पौधे केले पौधे में होने वाली एक बीमारी है, यह किसके कारण होती है? तो साथियों कवक के कारण। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सी एक 2001 से 2011 के दशक में भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर रही थी? तो भाई याद रखिएगा 2001 से 2011 के दशक में भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर इनमें से कौन सी एक रही थी? तो याद रखिए सत्रह दशमलव चौंसठ प्रतिशत करेक्ट आएगा option number B. Next question है, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अधीन भू राजस्व के निर्धारण में किसका आदेश अंतिम होगा? तो देखिए उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अधीन भू राजस्व के निर्धारण में किसका आदेश अंतिम होगा? तो याद रखिए राज्य सरकार का, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए उत्तर प्रदेश में, ठीक है, केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है? तो भाई उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है? तो साथियों याद रखिएगा चार है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा चार। अगला साइबर अपराध निम्न में से किससे किससे मूलतः संबंधित होता है? तो साइबर अपराध जो है ना वो देखिए कंप्यूटर, इंटरनेट, संचार युक्तियों से, यानी उपयुक्त सभी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी। अगला निम्नलिखित में से कौन सा केरल का लोक नृत्य नहीं है? तो देखिए साथियों केरल का नृत्य इनमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है यहाँ। तो देखिए कथकली भी केरल का है, थुलाल भी केरल का है, इसके अलावा कायकोटी कली भी जो है ये आपका केरल का है, लेकिन चप्पेली जो है ना साथियों, चप्पेली आपका हिमाचल प्रदेश का एक लोक नृत्य है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। अगला मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो देखिए मानस राष्ट्रीय उद्यान तो साथियों असम में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। इसरो ने भारत के पहले उपग्रह का निर्माण किया जिसे किस के रूप में जाना जाता है? तो इसरो ने भारत के लिए जो पहला उपग्रह बनाया था उसको आर्यभट्ट के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए आर्यभट्ट। अगला है अंजू बेबी जॉर्ज किस खेल से जुड़ी हुई हैं? तो देखिए अंजू बेबी जॉर्ज जो है साथियों इनका संबंध किस खेल से है? तो याद रखिएगा करेक्ट आएगा एथलेटिक्स से, option number B. The test of my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए the test of my life पुस्तक के लेखक कौन है? याद रखिएगा Yuvraj Singh, option number A right आएगा। तो साथियों 50 क्वेश्चन में से आप कितने क्वेश्चन करेक्ट कर पाए हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो को एक लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।